बंगे वीरे, मुझे कहानी सुन गुना नीन नहीं आते, मैं कहानी सुनाओंगा तो सो जाएगी, ये ना कहानी है अंग्रेजी राज के उस वक्त की, जब सब लोग उनके खिलाफ एक जुट हो रहे थे, सिवाए एक शक्स के, क्योंकि उसको लगता था कि अंग्रेज भुरे नहीं है, उसका नाम था मंगा, घर के किसी स्याने आदमे को बुला लो, स्याना ही हो जी मैं, वो तो उस दिन ऐसी बच्चों के साथ थोड़ा हो, जिन्दगी की हर दोड में अबल, परिवार का सबसे लाइक लाड़ा, काम दाम कुछ करना नहीं, सारा दिन जरते ही रहना प परिक रहोगे, बंदूग मिलेगी, तो धंडा बगड़ा, जच धजबन खन चले किधर, बदली हुई है कैसे आज ये नजर, अपनी ही दुनिया का राजकुमार था वह, और एक दिन, उससे अपनी राजकुमारी भी मिल गई, राजकुमारी, कॉट सर्गी, शे कानी सुनी चिपचप सुन, आपके गाम में दिल लगए जी, राज आती लड़कियों को ना या रोपने से, सार फट जाते हैं, नकुगडाई है, वे, वार रही, गानी राजकुमारी शुरू किये तो फिक अतम करनी चाहिए, मैं अपनी इपोती का रिष्ता एक अंग्रेज के नौकर से कर दू, नहीं जी, आपको गलत सहमी हुई है, अंग्रेज बुरे लोग नहीं है, महाराजा के हुकम के मताबिक आप सब को जाओ खाली करना पड़ेगा, गान्दी जी ने कहा है, कानून से बढ़ कर कुछ नहीं होता है, कानून से बढ़ा आजा होता है, लाला जी सारा जिंदरी हार ले, बहुत बुरा किया मंगे ने, मैं मंगे इनने छट, का दिया उने हमको, तुझे क्या लगता है, तुम लोग की तकलीफ का एसास नहीं मुझे, अग्र तुझे तकलीफ का एसास होता है, तो अंग्रेजों के ताल नहीं चाड़ता तू, तो बड़ा मतलब अंगे तुझे तुझे का एसास नहीं चाड़ता और तुझे को राजकुमारी नहीं मिलेगे।ू नो ज़स्टा जटिना बनू, मैं ने शुनाने तेर को कहानी। कहानी आगे तुझे खुद नि आती है, मुझे सुना रहा। झाल